नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों चलिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्लासेस से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं नई शिक्षा नीति पे आधारित हिस्ट्री के यानी इतिहास के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि आप सभी को मालूम है कई यूनिवर्सिटियों ने परीक्षा की तिथि की घोषणा भी करती है और कई यूनिवर्सिटियों ने एग्जाम का टाइम टेबल यानी कि एग्जाम यानी कि परीक्षा किस डेट को है और कौन सा पेपर कब से स्टार्ट होगा, कौन से डेट को किस तारीख से या फिर किस टाइम से, वो सारी चीज़ें भी यानी परीक्षा का टाइम टेबल स्कीम जारी कर दी है। तो आप लोगों को तैयारी पर पूरा फोकस करना चाहिए। और मैं आपको बता दूं, हिस्ट्री से संबंधित मैंने टॉप लेवल के क्वेश्चन इसमें रखे जो कि नई शिक्षा नीति पर आधारित है और सेमेस्टर वाले हैं। तो आप सभी को मालूम है कि इस बार सेमेस्टर वाइज एग्जाम होने वाले हैं, तो सेमेस्टर वाइज छात्र जरूर देखें, वो चाहे फर्स्ट ईयर के हो, चाहे सेकेंड ईयर को, चाहे थर्ड ईयर के हो, तीनों ईयर के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस बार जो आप सभी के एग्जाम और सब्जेक्टिव होने वाले तो लगभग लगभग सिमिलरिटी है सब में, ठीक है, क्वेश्चनों में। तो ध्यान दीजिएगा फर्स्ट सेमेस्टर वाले तो खासकर जो बीए के छात्र हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन में बिना देरी के हुए आगे बढ़ेंगे, क्योंकि 10 से यानी कि 1 से लेकर 9 क्वेश्चन मैंने इससे प्रीवियस वीडियो में आप लोगों को मैंने आंसर क्वेश्चन बता दिया है। अब हम आगे के बढ़ेंगे। तो आज का जो 10 नंबर यानी कि पहला क्वेश्चन है वो क्या है, हिस्ट्री का है यानी इतिहास के, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा है कि लोथल का, ठीक है, लोथल का पुरातात्विक महत्व बताइए। तो जो लोथल का पुरातात्विक महत्व क्या है वो आप लोगों को लिखना है डिटेल में, अभी आप लोग समझ जाएंगे कि ये लोथल का पुरातात्विक क्या है, ठीक है। तो ये आप लोग पढ़े, उत्तर पढ़िए। यहाँ पर लिखा है कि यह स्थान अहमदाबाद से 50 मील दक्षिण में धोलुखा तालुका के सरगवाला गांव में स्थित है। यहाँ का टीला अंडाकार एवं निकटवर्ती भूमि से 18 फीट ऊंचा है। यहाँ का उत्खनन प्रोफेसर एस आर राव ने कराया। यहाँ के पुरावशेषों को पांच निर्णात्मक काल, ठीक है, निर्णात्मक कालों में विभाजित किया गया है। यहाँ के उत्खनन से प्रसिद्ध डॉकयार्ड प्रकाश में आया है। इससे पता चलता है कि यहाँ से सुमेरियों से व्यापार होता था। तो कुल मिला के अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि लोथल का पुरा, ठीक है, तात्विक क्या है, ठीक है, पुरातात्विक क्या, लोथल का पुरातात्विक। तो ये आंसर का पढ़ने के बाद आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और मैं आपको ये भी बता दूं, जिस भी क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को सही समझ में ना आए वो वीडियो आप लोग 2 से 3 बार देख लीजिएगा, या फिर पीडीएफ में आपको जो Telegram चैनल पर प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा तो आप लोग उस पर दोबारा से क्वेश्चन और आंसर पढ़ लीजिएगा, तभी आएगा, एक बार से समझ में नहीं आएगा, ये मैं कह सकता हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को मालूम हो गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय बेस के हैं, इसलिए शॉर्ट हैं, ठीक है। अगली वीडियो जब आएगी तो लघु उत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय और भी अदर क्वेश्चन बताएंगे। पहले आप लोग अति लघु उत्तरीय देखिए। लिखा है कि लोथल का गोदीबाड़ा तो लोथी, ठीक है, लोथल का गो, गोदी बाड़ा क्या है इसके बारे में लिखना है। तो आप लोग को आंसर में लिखना है कि लोथल का गोदी या डाकयार्ड एक विशिष्ट प्रकार के भवन में था। याद रखिएगा, लोथल का गोदी या डाकयार्ड एक विशिष्ट प्रकार के भवन में था। यह ठीक है, अड़तालीस पॉइंट अड़तालीस पॉइंट पाँच मीटर लंबा, बयालीस पॉइंट पाँच मीटर चौड़ा तथा तीन पॉइंट फाइव मीटर पाँच मीटर ऊंचा था। यह कच्ची ईंटों के चबूतरों पर बना था। इस भवन की बनावट शतरंज के खानों की तरह थी। यहाँ कच्ची ईंटों के बारह चौकोरों, ठीक है, चौकोर तथा ऊंचे चबूतरे मिले हैं जो चार चार की तीन पंक्तियों में विभाजित हैं। इनके बीच में लंबी लंबी गलियां भी हैं। यानी कि लोथल का गोदी बाड़ा एक प्रकार का एक भवन है, ठीक है, जिसकी लंबाई आप लोगों को पता चल गई, जिसकी लंबाई आप लोगों ने यहाँ पर देखा, ठीक है, अड़तालीस पॉइंट फाइव मीटर, और जो चौड़ा है वो बयालीस पॉइंट फाइव है, और जो मीटर यानी कि ऊंचा है वो थ्री पॉइंट फाइव है, ठीक है। और ये कच्ची ईंटों का चबूतरा के टाइप का बना है, ठीक है, और ये बनावट शतरंज के खानों की तरह है। याद रखिएगा, ये आप लोगों को आंसर लिख देना है कि इस भवन की बनावट जो है वो शतरंज के खानों की तरह थी। यह कच्ची ईंटों की बारह चौकोर तथा ऊंचे चबूतरे से मिले हैं। चार चार की इन पंक्तियों में विभाजित है। इनके बीच लंबी लंबी गलियां भी हैं। तो इस तरह आप लोग थोड़ा समझ जाएंगे तो बना बना के भी लिख देंगे, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपका आंसर समझ में आ गया होगा, ठीक है। लिखा है कि, ठीक है, गिलगामेश, ठीक है, गिलगामेश महाकाव्य क्या है और उसके बारे में लिखिए। तो आंसर में आप लोगों को लिख देना कि साहित्य के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में बेबीलोनिया की देन अत्यधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है। ए, इन्होंने, ठीक है, उन्होंने विश्व के प्रथम महाकाव्य की रचना की। इसका नाम गिलगामेश, गिलगमेश एरक राज्य के प्रथम राजवंश का पांचवा शासक था। बेबीलो, ठीक है, बेबीलोनियन वासियों ने उसके साहसपूर्ण कार्यों की गाथाओं को एक सूत्र में पिरोकर महाकाव्य का रूप दिया है। इस महाकाव्य में, ठीक है, सृष्टि रचना तथा प्रलय के संबंध में रोचक कथाएं हैं। तो कुल मिला के गिलगामेश जो महाकाव्य है, ठीक है, इसको आप लोग कह सकते हैं साहित्य के क्षेत्र में बुलियों के दौर में अत्यधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है। उन्होंने विश्व के प्रथम महाकाव्य की रचना की है, ठीक है। विश्व के प्रथम महाकाव्य की जो रचना है, इसका जो नाम है वो गिलगामेश है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीके से भी संबंधित है। जो महा विश्व का प्रथम महाकाव्य था उसका जो नाम था गिलगामेश महाकाव्य, ठीक है। तो गिलगामास जो गिलगामेश महाकाव्य है, राज्य के प्रथम राजवंश का पांचवा शासक था, ठीक है। गिलगामेश, गिलगमेश एरक, इसका देखिए ये महाकाव्य था और महाकाव्य को जिन्होंने रचा है, ठीक है, उनका नाम भी आप लोगों ने देखा है और लिखा है गिलग, ठीक है, गिलगमेश एरक राज्य के प्रथम राजवंश का पांचवा शासक था। बेबीलोन निवासियों ने उसके साहस की गाथाएं भी की हैं और इन्होंने उसका महत्व भी बताया है और उसमें जो अनेक अनेक रोचक कथाएं हैं उसके बारे में भी इन्होंने उसके संबंध में भी बताया है। तो कुल मिला के ये भी क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा गिलगामेश महाकाव्य के बारे में, ठीक है। एक दो बार पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा फिर से। नेक्स्ट इसी में क्वेश्चन है, लिखा है कि हेरोडोटस क्या है? तो हेरोडोटस के बारे में हम पढ़ते हैं। लिखा है हेरोडोटस विश्व के प्रथम इतिहासकार हेरोडोटस चौरा, ठीक है, चार सौ चौरासी से, चार सौ चौरासी से या आप कह सकते हैं क्योंकि थोड़ा इसमें हमें रिवर्स लग रहा है क्योंकि चार सौ चौरासी पहले है और चार सौ पच्चीस है, यानी कि चार सौ चौरासी और पच्चीस के ईसा पूर्व में करीब करीब इन दोनों के पूर्व में ने यूनान पर ईरानी आक्रमण का इतिहास अत्यंत रोचक ढंग से लिखा। या इतिहास लिखने की कला का जन्मदाता था या विदेशी था और एथेंस में आकर बस गया। उसने फारा, ठीक है, फारस यूनान के योद्धों का वृत्तांत तथा यूनोन, ठीक है, यूनान के आसपास रहने वाले जातियों का इतिहास लिखा। यानी कि हेरोडोटस एक प्रथम, ठीक है, विश्व के प्रथम इतिहासकार थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिख लीजिएगा। आप लोग के क्वेश्चन में कहीं भी कोई भी पूछ ले या फिर आप लोग के जीके अगर कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तब भी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व का प्रथम इतिहासकार है, ठीक है, हेरोडोटस है, जो कि चौरा सोलह सॉरी चार सौ चौरासी और चार सौ पच्चीस ईस्वी पूर्व, ठीक है, कि यूनान पर ईरानी आक्रमण का इतिहास अत्यंत रोचक ढंग से इन्होंने लिखा है, ठीक है। यह इतिहास लिखने के कला का जन्मदाता है, यानी इन्होंने जो इतिहास लिखा है इसके जन्मदाता हैं और इन्होंने फारस यूनान के युद्धों का वृत्तांत जो युद्ध हुए हैं, ठीक है, उनका इन्होंने विस्तार से इतिहास लिखा है और आसपास रहने वाले जातियों का भी इतिहास लिखा है। जाति जाति जो इस समय चल रही जात भेदभाव, उसके बारे में भी इन्होंने लिखा है इतिहास में, ठीक है। तो कुल मिला के हेरोडोटस जो इतिहासकार, इनके बारे में भी आप लोगों को मालूम हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि असुर बनिपाल, तो इसके बारे में पढ़ते हैं कौन है या फिर क्या है। लिखा है कि सरगान द्वितीय के उत्तराधिकारियों में असुर बनिपाल उन्नीस सॉरी छः सौ उनहत्तर से छः सौ तैंतीस ईसा पूर्व एक महान विजेता तथा सफल शासक सिद्ध हुआ है। यानी कुल मिला के असुर बनिपाल एक द्वितीय, ठीक है, सरगान द्वितीय के उत्तराधिकारियों में असुर बनिपाल के एक महान विजेता तथा सफल सफल शासक के में सिद्ध हुए थे। उसने मिस्र को जीता, यानी कि असुर बनिपाल ने मिस्र को भी जीता है। उस, उसने अनेक युद्ध लड़े और अपनी क्रूरता के कारण बदनाम भी हुआ, यानी कि इन्होंने बहुत सारे युद्ध में भाग लिया और लड़े भी, और उसमें इन्होंने बदनामी, क्रूरता के कारण बदनामी भी इन्होंने सही। और लिखा कि यद्यपि उसमें, ठीक है, शालीनता की कमी नहीं थी, उसके मा समय, उसके समय आचार्यों की शक्ति अपनी प्रकोष्ठों पर पहुंच सकी थी, परंतु उसके बाद विदेशी आक्रमणों के कारण असीरिया का तेजी से पतन आरंभ हो गया। यानी कि धीरे धीरे जब विदेशी आक्रमण हुआ तो असीरियों का तेजी से यानी कि इसका पतन यानी कि विनाश होने लगा, यानी कि लगभग लगभग जैसे कि फर्स्ट स्टेज होता है तो वो थर्ड यानी कि ऊपर फिर नीचे गिरने लगता है, तो वही उसी प्रकार का इसमें हुआ है। जब विदेशी आक्रमण हुआ तो उसका पतन होने लगा, ठीक है, धीरे धीरे समाप्त हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है, लिखा है कि फराओ क्यों प्रसिद्ध है? तो फराओ क्यों पसंद है आप लोगों को मालूम हो जाएगा अभी। लिखा है कि मिस्र का राजा फराओ कहलाता था, यानी कि जो भी मिस्र के राजा होते थे या फिर टाइम टाइम पे चेंज होते थे या फिर कैसे भी जो भी प्रोसेस था, ठीक है, तो वहाँ के जो राजा होते थे उनको फराओ भी कहा जाता था या फराओ कहलाता था, ठीक है। फराओ का अर्थ है, फराओ का अर्थ है सर्वोच्च भवन जहाँ ईश्वर निवास करता है। याद रखिएगा, फराओ का जो अर्थ होता है, जो मतलब होता है, वो होता है सर्वोच्च भवन, यानी कि मुख्य भवन का, यानी कि जो जो पूरे एरिया का या फिर पूरे जो राज्य का जो मुख्य है, ठीक है, मुख्य भवन है, सर्वोच्च, ठीक है, भवन जहाँ ईश्वर निवास करता है, ये फराओ का अर्थ होता है। अगला है, इसमें इसमें और जुड़ा है, लिखा है कि तात्पर्य यह है कि मिस्र का फराओ शक्तिशाली तथा निरंकुश शासक था। शक्तिशाली तो था ही, साथ साथ में निरंकुश की भी उसके पास उपलब्धि थी या फिर वो शासक था। लिखा है कि मिस्र में लगभग इकतीस राजवंशों ने इकतीस सौ यानी कि तीन हज़ार सौ वर्ष तक शासन किया और अंत में तेरह सौ बत्तीस ईसा पूर्व में सिकंदर ने इस पर अधिकार कर इसे अपना एक उपनिवेश बना लिया। इस युग में फराओ का मुख्य उद्देश्य पिरामिडों का निर्माण करना था। कुल मिला के जो फराओ था वो क्यों प्रसिद्ध था, उसका जो आप लोगों का अर्थ है वो भी मालूम हो गया, और इसका तात्पर्य क्या है वो भी आप लोगों को समझ में आ गया। मिस्र में लगभग इकतीस राजवंशों ने, ठीक है, इकतीस राजवंशों ने तीन हज़ार सौ यानी कि इकतीस सौ वर्ष तक शासन किया, कुल मिला के इकतीस राजवंशों से मिला के, ठीक है। और इसमें तेरह सौ बत्तीस में सिकंदर ने इस पर अधिकार किया और उसका एक उपनिवेश बना बना लिया, यानी कि उसको उपनिवेश बना लिया। इस युग में फराओ का मुख्य उद्देश्य पिरामिड का निर्माण करना था, यानी कि जो फराओ का उद्देश्य था वो पिरामिड, जब भी राजा थे, ठीक है, मिस्र के राजा, उनका उद्देश्य था पिरामिडों का निर्माण करना। समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, ठीक है, स्फिंक्स किसे कहते हैं? तो आंसर में आप लोगों को मिलेगा मिलेगा कि उत्तर लिखिए। यहाँ पर लिखा है कि गीजे के पिरामिड के पास एक, ठीक है, स्फिंक्स, ठीक है, स्फिंक्स नर तथा सिंह की मिलीजुली मूर्ति बनी हुई है। यह 25 गज ऊंची तथा 50 गज लंबी, इसे प्राचीन में हूँ के नाम से पुकारा जाता था। इसका अर्थ है सुरक्षा का चौकीदार, यानी कि कोई भी महल है या फिर कोई भी जगह है जहाँ पर कुछ चीज़ रखी है, उसकी सुरक्षा की जा रही है, तो उसको ही का, इसको कहा गया था सुरक्षा का चौकीदार, ठीक है। आधुनिक समय में मिस्रवासियों, ठीक है, जो आधुनिक युग के मिस्रवासी थे, इसे अब्बुल, ठीक है, अब्बुल होल के नाम से पुकारते थे। इसका अर्थ है भय का पिता, यानी कि डर का पिता। तो कुल मिला के स्फिंक्स किसे कहते हैं इसके बारे में भी आप लोगों को मालूम हो चुका है, ठीक है। हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ज़्यादा टाइम हम इन्वेस्ट नहीं कराना चाहेंगे, यानी कि आप लोगों का वेस्ट नहीं कराएंगे। हम जल्दी से क्वेश्चन पढ़ेंगे और शॉर्ट लैंग्वेज में आपको समझाने का प्रयास भी करते हैं। और आप लोग तो काफ़ी समझदार हैं ही, क्योंकि बीए में पढ़ रहे हैं तो समझ जाते हैं, ठीक है। लिखा है कि ठीक है, हम्मुराबी कौन था? तो हम्मुराबी कौन था इसमें उत्तर में आप लोगों को पता चल जाएगा। लिखा है कि एमोराइट वंश का छठा शासक, याद रखिएगा, एमोराइट वंश का छठा शासक हम्मुराबी था। उसने लगभग बयालीस वर्षों, उसने लगभग बयालीस वर्षों 2123 ईस्वी पूर्व 2021 ईसा पूर्व तक शासन किया। वह अपने युग का एक महान विजेता था। उसने अपने पराक्रम और सैन्य बल से मेसोपोटामिया का एकीकरण किया। इसके बाद उसने एलम तथा असारियों के शक्तिशाली राज्यों को जीतकर अपने साम्राज्य का विस्तार किया। वह एक कुशल शासक और संगठनकर्ता भी था। तो याद रखिएगा, हम्मुराबी एक एमोराइट वंश का छठा शासक था। छठा शासक हम्बीराबी हम्मुराबी था। इसका लगभग इतने इतने वर्ष पहले इन्होंने शासन किया है और ये इस युग का महान विजेता भी था, ठीक है, और ये एक कुशल शासक और संगठन संगठनकर्ता भी था। ये हो गई हमारी शॉर्ट लैंग्वेज में इसका अर्थ या फिर इसकी परिभाषा। नेक्स्ट इसी में मिल जाएगा, लिखा है कि चीन के दीवार के बारे में क्या जानते हैं। तो most important question, generally question आप लोगों ने चीन के दीवार के बारे में तो वैसे भी सुना होगा। इसमें उत्तर में लिखा है कि चीन की दीवार उत्तर पश्चिमी सीमा पर हूणों के आक्रमणों में रक्षा करने के लिए सी, ठीक है, हुआंग टी ने यह दीवार बनाई थी। याद रखिएगा, चीन की दीवार किसने बनाई थी? चीन के उत्तर पश्चिम में, ठीक है, चीन के उत्तर पश्चिम सीमा पर हूणों ने आक्रमण से सुरक्षा करने के लिए, ठीक है, हूणों के आक्रमण से सुरक्षा करने के लिए सी हुआंग टी ने यह दीवार बनाई थी। यह 1500 मील लंबी, 20 फीट चौड़ी तथा 22 फीट ऊंची, इसमें बीस हजार गुम्बदे, तेईस हजार स्तंभ और दस हजार सुरक्षा चौकियों, ठीक है, दस हजार सुरक्षा चौकियां बनी हुई थी। इस दीवार, ठीक है, इस यह दीवार दस वर्ष से, ठीक है, यह दीवार दस वर्ष में बनकर तैयार हुई थी। इस पर अंकित शब्द इस प्रकार है, स्वर्ग के नीचे यह सबसे बड़ी सैनिक रोक है। यानी कि इसका अर्थ है, अगर सब शुद्ध भाषा में कहे तो इस पर अंकित शब्द इस प्रकार है कि स्वर्ग के नीचे यह सबसे बड़ी सैनिक रोक है। तो कुल मिला के इसका भी अर्थ आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि लाओ, ठीक है, लाओ ते ते से कौन था? तो यहाँ पर आंसर में लिखा है कि जनश्रुति के अनुसार उसका जन्म छः सौ चार ईसा पूर्व चीन के होनान प्रांत में एक निर्धन परिवार में हुआ था, ठीक है। लाओ से की विचारधारा चीन के प्राचीन ग्रंथों यी चान और यू चीन पर आधारित थी। इसके उपदेश का मूल सार था प्राकृतिक अवस्था की ओर लौट चलो या सभ्यता की कृत्रिमताओं से दूर हटकर आनंद प्राप्ति का समर्थन, ठीक है, आनंद प्राप्ति का समर्थक था। उसने चीनी लोगों को बिना किसी झिझक के नियत द्वारा निर्धारित मार्ग पर चलने को कहा। तो कुल मिला के इसके बारे में डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि हम इसके खिलाफ हैं, आप लोगों को मालूम है कि हम एक हैं इंडियन, ठीक है। तो इसी में नेक्स्ट है, लेकिन इतिहास के बारे में तो आप लोग को तो बताना है, क्वेश्चन है तो बताना तो पड़ता ही है, ठीक है। लिखा है कि दुंगी सुमरिया, इसमें दुंगी क्या है वो आप लोगों को बताएंगे हम।
उत्तर में लिखा है कि सुमेरिया एक, ठीक है, सुमेरिया का अपना संपूर्ण प्रशासन विधि समत, ठीक है, समत था। सुमेरिया की अपनी विधि संहिता थी जो परंपराओं, आचार विचारों तथा रीति रिवाजों पर आधारित थी। प्रारंभ में ऐसे ही बिखरे और स्थानीय आधार पर थे, किंतु जब विशाल साम्राज्य की स्थापना की प्रक्रिया प्रारंभ हुई तो अलग अलग नगर राज्यों के रीति रिवाज और परंपराओं में, यानी कि जो भी वहाँ की रीति रिवाज थी, अलग अलग जो राज्य थे, अलग अलग जो शहर थे, उनकी जो अलग अलग रीतियाँ और अलग अलग परंपरा थी, ठीक है, उसमें भिन्नताओं के कारण कठिनाइयों का सामने आने लगी। सर्वप्रथम दुंगी ने इसका सहंत और संकलन कर एक सर्वमान्य विधि संहिता का स्वरूप प्रदान किया। यानी कि आप लोग ने ये दुंगी जो है इसके बारे में भी आप लोगों को मालूम हो गया, ठीक है। आप लोग फिर से क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा, आंसर आप लोग समझ में आ जाएगा, ठीक है। और लिखा है कि मेसोपोटामिया क्या है और मेसोपोटामिया के बारे में क्या समझते हैं आप, क्या है, कुछ आप लोगों को इसमें आंसर में मिल जाएगा। लिखा है कि मेसोपोटामिया जिसे सन 1918 ईस्वी में इराक की संज्ञा दी गई। ध्यान रखिएगा, मेसोपोटामिया को 1918 में इराक की संज्ञा दी गई। दक्षिण पश्चिम एशिया का दजला, फरात और उसकी सहायक नदियाँ द्वारा ठीक है, सिंचित भूक्षेत्र है। मेसोपोटामिया शब्द दो नदियों के मध्य के प्रदेश से अभिप्रेत है, जिसमें दजला फरात नदियों की संपूर्ण घाटी समाविष्ट है। मेसोपोटामिया शब्द यूनानी मेसास, ठीक है, यूनानी मेसास एवं पोटामस शब्द के योग से बना है। मेसास का अर्थ है मध्य एवं पोट, ठीक है, मेसास का अर्थ है मध्य एवं पोटामस का अर्थ है नदी, अर्थात नदी के मध्य। उसके बारे में, इसके बारे में उत्तर जो है आप लोगों को हम नेक्स्ट वीडियो में बताएँगे डिटेल में फ़िलहाल, लेकिन कुल मिला के मेसोपोटामिया के बारे में आप लोगों को थोड़ा यानी कि संक्षिप्त जो ज़रूरी था, जो क्वेश्चन का मतलब था, वो आप लोगों को समझ में आ गया है कि मेसोपोटामिया 1918 में इराक की संज्ञा दी गई थी, ठीक है। और इसका जो अर्थ है, यानी कि जो मेसोपोटामिया इसका अर्थ है वो दो नदियों के मध्य के प्रदेश में अभिप्रेत है, ये दो वर्ड हैं, ठीक है, मेसोपोटामिया। और इन्होंने ये भी लिखा है कि इसमें दजला फरात नदियों की संपूर्ण घाटी समाविष्ट है, यानी कि दजला जो फरात की नदियाँ हैं उसमें, इसमें कि संपूर्ण घाटी जो है वो समाविष्ट हैं। मेसोपोटामिया शब्द जो है वो दो अलग अलग वर्ड से मिलकर बनता है, जो कि इसका अर्थ यानी मेसास का अर्थ होता है मध्य और पोटामस का अर्थ होता है नदी, यानी कि कुल मिला के दो वो जो मिलता है तो वो मेसोपोटामिया बन जाता है। इसका अर्थ कुल मिला के आप सभी को मालूम हो गया कि मेसोस का अलग अलग वर्ड से बने हैं, मेसोस और पोटामस, और जिनका अर्थ है मेसास का अर्थ है मध्य और पोटामस का अर्थ है आप लोगों को मालूम हो गया नदी। तो ये ध्यान रखिएगा, अगर इसके बारे में आप जरा सा ये हिंट मिल गई तो आप लोग इसके बारे में दो चार पेज आसानी से लिख लेंगे, ठीक है, बना बना के। तो कुल मिला के मैंने प्रयास किया है कि कुछ इंपॉर्टेंट टॉप लेवल क्वेश्चन हिस्ट्रीज के मैंने आप लोगों को इतिहास के बताए हैं। आई होप का आपको समझ में आया होगा, नहीं भी आया तो आप लोग वीडियो को दोबारा देखेंगे, पूरी तरह समझ में आ जाएगा। मैं ये कहूँगा ज़रूर कि दो तीन बार देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। अगर इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन है, कोई सुझाव तो कमेंट करके पूछे। देखिए देखिए एग्जाम चाहे जब भी हो, आप लोग एग्जाम की तैयारी करेंगे तभी आप लोग आगे सफल हो पाएंगे, ठीक है। तो एग्जाम कभी भी हो, लेकिन आप लोग तैयारियों में जुटे रहिए। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram का, ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।